नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्रिंट प्रीव्यू का। ये जो व्यू है, व्यू में जो है बहुत सारे ऑप्शन हैं। इस ऑप्शन में हम लोग देखने वाले हैं। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं normal, page break preview, page layout, custom view, ये चारों चीज किस तरह से काम करता है एक्सेल में और उसका क्या-क्या यूज है। यहाँ पे देखिए क्या है, अभी जो आपका ये सीट दिख रहा है ये जो है Normal व्यू में है। आपका कोई भी सीट जब खुलता है तो वो क्या होता है, एक Normal व्यू में दिखता है कुछ इस टाइप से। जब आप यहाँ पे पेज ब्रेकअप प्रीव्यू में जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए कुछ इस टाइप का जो है पेज ब्रेकअप दिखेगा। इसका फायदा क्या होता है, इसका फायदा यही होता है कि आप यहाँ पे देख सकते हो प्रिंट प्रीव्यू में ये जो है फर्स्ट पेज का प्रिंट व्यू में इतना आएगा, सेकंड पेज में ये डेटा आएगा, थर्ड पेज में ये डेटा आएगा या फोर्थ पेज में ये डेटा आएगा। अगर आप चाहे तो अपने अनुसार इसका साइज यहाँ पे सेट कर सकते हो। ये ब्लू लाइन है, आप तो इधर के खींच के साइड कर सकते हो या यहाँ पे जैसा चाहे आप एक ही पेज में करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे ब्लू लाइन का हेल्प से जो आप जो है यहाँ पे कुछ एरिया को प्रिंट में नहीं भी ला सकते हो, वो सभी काम कर सकते हैं आप इस प्रिंट प्रीव्यू की हेल्प से पेज ब्रेकअप में। ठीक है, अगर नीचे की ओर के ये डेटा को भी एक ही पेज में चाहिए तो आप यहाँ से भी डाउन कर सकते हैं, कितना तक आपको डेटा चाहिए। ओके, ये सारा काम हो सकता है आपको पेज ब्रेकअप में। ठीक है, Normal प्रीव्यू में जाता हूं तो Normal में आपको कुछ इस टाइप से दिखेगा। अब मैं प्रिंट प्रीव्यू पेज ब्रेकअप में देखिए, पेज ब्रेकअप आपको इस टाइप से दिखेगा। यहां से आप जो सेल का साइज कर कम करके भी जो आप जो है इसको पेज सेटअप कर सकते हो, अदर इस लाइन को ड्रैग करके भी आप जो है अपना रिक्वायरमेंट के अनुसार फर्स्ट पेज में कितना डेटा चाहिए, सेकेंड में कितना चाहिए, वो आप लेके आ सकते हैं। ठीक है, ये तो बात हो गई हमारा पेज ब्रेकअप की बात। ओके, अब मैं बात करता हूं तीसरा क्या है, यहां पे है page layout. Page layout का क्या काम है मैं वो भी दिखाता हूं। Page layout क्या है, अगर आप page layout पे क्लिक करते हो तो देखिए आपका page layout कुछ इस टाइप से दिखा रहा है। ये क्या दिख रहा है, कुछ पता चल रहा है क्या? नहीं, लेकिन आपको अभी पता चलेगा। यहाँ पे क्या है, जैसे ही page layout में जाओगे तो आपका प्रिंट किस तरह से आएगा वही यहाँ पे दिखने वाला है। और यहाँ पे देखिए add to header, add header में कुछ ऐड कर सकते हो, डाउन यहाँ पे क्या है फुटर में भी कुछ ऐड कर सकते हैं। सपोज मैं हेडर में यहाँ पे ऐड किया मनोज, ओके, यहाँ पे नीचे ऐड किया फुटर में, फुटर में ऐड किया कुमार। ओके, अब देखिए ये जो है हेडर में जो भी ऐड किया वो इस पेज में तो है ही, और यही जो है नेक्स्ट पेज में भी आ रहा है। और यहाँ पे देखिए सेकंड पेज थर्ड पेज, फोर्थ पेज, सभी में जो है ये सीट जो है आ रहा है। अगर इसको मैं Normal व्यू कर दूं, देखिए Normal व्यू में आपको कुछ भी नहीं दिखेगा, ऐसा ही दिखेगा। लेकिन जब आप इसका प्रिंट प्रीव्यू में देखेंगे, प्रिंट में जाके यहाँ पे मैं प्रीव्यू में देखता हूँ, जो हेडर में आप सेट किए थे वो आ रहा है और फुटर में जो सेट किए थे वो भी यहाँ पे आ रहा है आपको। ठीक है, देखिए आ रहा ऊपर, नीचे की ओर भी आपको जो है फुटर में जो सेट किया था वो भी आ रहा है। ठीक है, तो हेडर और फुटर यहाँ Page Layout में जाके सेट कर सकते हैं। देखिए मैं इस पेज को थोड़ा सा थोड़ा सा ये कर रहा हूँ, सिलेक्ट करके यहाँ पे जस्ट क्लिक कर रहा हूँ तो सारा सेल को जो है थोड़ा सा सेट कर रहा हूँ, इसे अपने अनुसार थोड़ा कस्टमाइज कर दे रहा हूँ। ओके ओके, अब मैं पेज ब्रेकअप में जा रहा हूं। देखिए कुछ इस टाइप से दिख रहा है, तो एक ही पेज में मुझे चाहिए। चलिए एक ही पेज में मैं इसको सभी डेटा को ले लिया। चलिए दो पेज में ले लेता हूं सपोज। ओके, अब मैं यहाँ पे Normal, Normal में अगर जाएंगे तो क्या होगा, व्यू में जाके यहाँ पे Normal व्यू में कुछ इस टाइप से दिखेगा। ओके, अब आप यहाँ से Page Layout में देखिए किस दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है, ऊपर में हेडर फुटर दिख रहा है अच्छा से। चलिए ये तो हो गई Page Layout की बात। अब मैं बात करने वाला हूं यहां पे मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो क्या है, custom view. Custom view actually होता क्या है वो देखिए। Custom view मैं चाहता हूं कि यहां पे मेरे पास छोटा डेटा है, मैं custom view में मैनेज करूंगा। अगर आपके पास बहुत बड़ा डेटा है उस टाइम भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। मैं डेमो के पर्पज से मैं आपको ये सीट बता रहा हूं। देखिए मुझे अब भी क्या करना है, किसी को पूरा डेटा मुझे शेयर नहीं कर करना है। जब मैं इस सीट को प्रेजेंट करूं कहीं पे भी, कहीं भी मैं ये डेटा को प्रेजेंट करूं या किसी के सामने मैं इस डेटा को दिखाऊं या बताऊं, तो मुझे क्या चाहिए उस टाइम जो है custom view चाहिए। मैं चाहता हूं ये डेटा मैं किसी, किसी को सिर्फ प्रोडक्ट नेम और अमाउंट ही दिखाऊं, क्वांटिटी और रेट उसको दिखाना नहीं है। मैं क्या करता हूं, इस दोनों सेल को राइट क्लिक करके हाइड कर देता हूं। अभी आ गया अमाउंट, प्रोडक्ट प्लस अमाउंट दो ही आ गया। अब आपको जाना है custom view में। Custom view जब आप ओपन करेंगे तो इस टाइप से कुछ डायलॉग बॉक्स आएगा। ओके, अब आप यहाँ पे ऐड कर दीजिए। मैं यहाँ पे ऐड करता हूं अमाउंट, ओके, और इसको कर दिया ओके। ओके, नेक्स्ट अब क्या करता हूं, इसे अनहाइड करता हूं। ओके, अब मैं किसी को चाहता हूं कि प्रोडक्ट प्लस क्वांटिटी दिखाऊं, तो ये दोनों को हाइड में करूंगा, सिर्फ क्वांटिटी, प्रोडक्ट और क्वांटिटी दिखाना, कस्टम व्यू में जाएंगे और यहां से ऐड करेंगे और इसका नाम दे देता हूं क्वांटिटी। ओके, क्वांटिटी देके इसको ओके किया। अब क्या करता हूं मैं, फिर से इसको अनहाइड कर देता हूं। ओके, जब मैं इसे अनहाइड किया हूं, अभी देखिए क्या होता है। अब मैं इसके सही बात पे आता हूं, वो क्या है, कैसे ये काम करेगा। अब मैं आपको दिखाता हूं इसका सही वर्क। व्यू में जाऊंगा, यहां जाऊंगा कस्टम व्यू में। मैं चाहता हूं आपको किसी को भी ये डेटा का ओनली प्रोडक्ट और अमाउंट दिखाऊं, यहां पे अमाउंट करूं और यहां पे शो प्रेस किया तो क्या होगा, आपको जो विजिबल होगा प्रोडक्ट एंड अमाउंट ही विजिबल होगा, दूसरा डेटा विजिबल नहीं होगा। दूसरा क्या था, अभी मैंने दिखाया प्रोडक्ट और क्वांटिटी, प्रोडक्ट एंड क्वांटिटी आपको चाहिए। चलिए व्यू में गया, कस्टम व्यू में गया, यहां पे मैंने क्वांटिटी को सेलेक्ट किया और शो किया, तो देखिए क्या होता है। यहाँ पे आपका जो प्रोडक्ट एंड क्वांटिटी जो है विजुअल है, बाकी कुछ भी डेटा यहाँ से विजिबल नहीं है। इस टाइप से आप चाहें तो यहाँ पे मैं अनहाइड कर देता हूँ, प्रोडक्ट एंड रेट दिखाना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हो। इसे मैं सेलेक्ट किया, कंट्रोल की हेल्प से इस दोनों सेल को मैं क्या करूंगा, हाइड कर दूंगा। दोनों सेल को क्या किया, यहां से सेल को इस दोनों पे जाके हाइड कर दिया। अभी यहाँ पे क्या बचा, प्रोडक्ट एंड रेट बचा, और यहाँ पे आप जाइए कस्टम व्यू में। ओके, कस्टम व्यू में यहाँ पे ऐड कर दीजिए रेट। ओके, इसको कर दिया ओके। अब मैं चाहता हूं आपको product and quantity and full view दिखना है, ठीक है, फुल व्यू, तो उसके लिए भी आप जो है पूरा सेलेक्ट ओपन रखने दीजिए यहाँ पे, और यहाँ जाके व्यू में जाके कस्टम व्यू में एक और ऐड कर दीजिए, यहाँ पे लिख दीजिए फुल, इसको कर दीजिए ओके। अब देखिए इसका कमाल, यहाँ पे आपको कमाल ही कमाल मिलेगा। देखिए यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया, आपको व्यू से कस्टम व्यू में जाना है, ओके, रेट दिखाना है, प्रोडक्ट एंड रेट शो कर दीजिए ना, प्रोडक्ट मिलेगा और उसका रेट दिखेगा। ओके, प्रोडक्ट एंड क्वांटिटी देखना है, कस्टम व्यू जाइए ना, क्वांटिटी प्रोडक्ट एंड शो कर दीजिए ना, प्रोडक्ट एंड क्वांटिटी जो है आपको दिखेगा। यहाँ पे सब कुछ देखना है, पूरा डेटा जाना है, कस्टम व्यू में जाइए और यहाँ पे फुल पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे शो कर दीजिए। यहाँ पे देखिए फुल डेटा आपको जो है यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। किस तरह से हमने किया, क्या किया, आपको पता चला। ओके, फिर भी कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और मिलते कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।